पटे हुए दूद से रजगुला देखिए ये पटा हुआ दूद है इसे छान लेंगे देखिए दूस्तों इसका पानी निकाल देंगे निचोड के और इसे हमें दो घंटा तिम घंटा के नहीं रखना है इसे निचोड के निकाल लेंगे देखिए दूस्तों ये हमारा टेडी हो गया इसे अब प्लेट में निकाल देंगे और इसको 10-15 मिनिट तक आटे के जैसे गूनना है मसलना है तब तक हम लोग चासनी बना लेते हैं दोस्तों हमें चासनी के लिए एक कट्रा चीनी और इसके साथ दो कट्रा पानी चाहिए और साथ में केसर थोड़ा सा डालेंगे आप नहीं चाहते हैं तो नहीं डालें इसका कलर बहुत अच्छा था इसलिए मैं डालूंगी कट्रा जला लिए दोस्तों अब इसमें एक कप चीनी और दो कप पानी डालेंगे और साथ में थोड़ा सा केसर डाल देंगे और इसको चलाते रहें देखिए इसे चलाते रहें चास्मी इसे धिमियाच करके रख देंगे दोस्तों और इसको चलाते भी रहेंगे बीच बीच में तब तक हमारा डोर रसगुला के लिए डोर तराई करेंगे करेंगे इसमें डेख चमस मैदा डालेंगे दोस्तों और इसको डोबनाएंगे इससे 10-15 मिनिट तर ऐसे मसलना है देखे दोस्तों इस चासनी को बीच बीच में चलाते रहेंगे देखे दोस्तों हमारा चासनी हो गया है इससे बंद कर देते हैं देखे दोस्तों रस्पनेट हो गया है रस्पनेट तक हम मसले इससे अब देखे हमारा डो रेडी हो गया है थाली में नहीं चिपक रहा है इसका मतलब दो हो गया है अब इसका छोटा छोटा गोला बना लेंगे रस्पनेट बनाएंगे देखे थाली में बिल्खिल नहीं चिपका है अब इसके रस्पनेट बना लेंगे देखे ऐसे पहले ऐसे तोड़के रख लेंगे इसे उसके बाद गोला बनाएंगे देखे दोस्तों इसको ऐसे से गोला बना लेंगे देखे इसका गोला बना रहे हैं यह बिल्कुल नहीं थटा है इसका मतलब अच्छा हो गया है ऐसे पूरा सब बना लेंगे देखे दोस्तों सब बना लिए हैं हम दो इसे गोल गोल अब इसे चार्सनी में डालेंगे देखे जो दोस्तों हमारे चार्सनी में उबाला आ चुका है अब इसमें एक एकर के डाल देंगे और दस मिनिट तक ऐसे पकाएंगे इसे ढखकर दस मिनिट के बाद फिर इसे पलट देंगे पलटने के बाद और दस मिनिट पकाएंगे अब इसे ढखके दस मिनिट पकाएंगे दोस्तों यह हमारा रस गला बनके तयार हो गया है अब इसे गयस बनके के उतार लेंगे ठड़ना होने लिए रख़ देंगे जोस्तो यह हमारा रसगुला रेडी हो गया है आभी इसे घर में ट्राइ करें और जरूर बना के खाए बहुत अच्छा भी बना है और सब्सक्राइब करना लाइक करना ना भूले जोस्तो